हाँ तो दोस्तों, आज हम लोग chute block switch, what is chute block switch, ये मुख्यतः आपका कन्वेयर सिस्टम में जहाँ पे डिस्चार्ज चूट रहता है, उसका जहाँ पे मटेरियल आता है फोर्स से गिरता है, उसके सामने वाले चूट के सामने में लगा रहता है और बगल में भी रहता है। इसको Level sensor भी कहते हैं। ये अभी पिक्चर में देख रहे हैं, ये डिस्चार्ज चूट है, वहाँ पे थोड़ा चूट का जो कोन रहता है जहाँ पे गिरता है मटेरियल, थोड़ा सा ऊपर एक मीटर ऊपर में या आठ सौ एम एम ऊपर में लगा रहता है। जैसे चूट ब्लॉकेज वगैरह हो तो पता चल जाए, वो चूट ब्लॉकेज होता है तो सेंस करता है और अलार्म एक्टिव हो जाता है, अलार्म बजने लगता है। पहले समझते हैं कि चूट ब्लॉक स्विच का काम क्या है, अगर नहीं रहने पर क्या होगा। चूट ब्लॉक स्विच अगर नहीं रहेगा तो डिस्चार्ज चूट में मटेरियल भर जाएगा और हेड पुल्ली जो है उसमें रगड़ करके बेल्ट फाड़ सकता है और अपना पुल्ली भी डैमेज हो सकता है और अपना इक्विपमेंट को भी ख़राब कर सकता है। इसके लिए चूट ब्लॉक स्विच रहता है। चूट ब्लॉक होने से पहले उस पर इतना ज़्यादा वज़न जाने के बाद में वो एक्टिव होता है। ऐसा जैसे थोड़ा सा मटेरियल रहेगा तो नहीं पत, नहीं एक्टिव होगा, उस पर लोड आएगा, प्रेशर आएगा, उसके बाद वो एक्टिव होता है। जैसे वेट मटेरियल आता है, कोयला हो गया या आपका चूना पत्थर हो गया या बॉक्साइड हो गया, ये सब अगर चूट में चपक करके और भर जाता है तो उस पर फोर्स पड़ता है। फोर्स पड़ने के बाद वो एक्टिव होता है और उसका अलार्म स्टार्ट हो जाता है। जो ऑपरेटर को पता चलता है कि चूट ब्लॉक हो गया, वो सिस्टम को बंद करके पहले चूट को क्लीन करता है, फिर उस, फिर उसके बाद में अपना ऑपरेशन का कार्यक्रम करता है। तो मुख्य रूप से चूट ब्लॉक स्विच आपका डिस्चार्ज में रहता है, जहाँ चूट रहता है वहाँ पे दिया जाता है। इसका मेन कारण यही है। चूट ब्लॉक स्विच मुख्यतः कन्वेयर में ही लगा रहता है, डिस्चार्ज चूट के पास में। ये सीमेंट प्लांट, पावर प्लांट और स्टील प्लांट में बड़े बड़े इक्विपमेंट में कन्वेयर सिस्टम में लगा रहता है। चूट ब्लॉक सिस्टम ये मॉडर्न instrument है और ये बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। चूट ब्लॉक स्विच मुख्य रूप से तीन नामों से जानते हैं हम लोग, chute block switch, level switch, chute jam detector भी इसको बोलते हैं। कहीं कहीं चूट जाम detector भी इसको बोलते हैं। और इसका मुख्य काम होता है, चूट जब जाम होगा तो उससे पहले ही आपको पत, अलार्म एक्टिव हो जाएगा और हमको पता चल जाएगा कि ये चूट जाम हो गया है और उससे कोई भी नुकसान नहीं होगा। धन्यवाद।